Hello dear students, welcome to GDC. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसमें हम कवर करने वाले हैं MINERALS, WATER और ELECTROLYTES से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs, जो कि एग्जाम में एक्चुअली पूछे जाते हैं, बहुत ही बेनिफिशियल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि आपके एग्जाम में। तो वही क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे, किस तरीके से उनको सॉल्व करना है, सारे कॉन्सेप्ट को समझेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें ताकि सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएं। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। तो BIOCHEMISTRY का ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें हम MINERALS, WATER और ELECTROLYTES को कवर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा। फर्स्ट क्वेश्चन में यहां पर क्या पूछा हुआ है, macro minerals found in the human body. देखिए यहां पर बात हो रही है किसकी, MINERALS की बात हो रही है। अब MINERALS में भी दो कैटेगरी होती है, एक होता है मैक्रो MINERAL और एक होता है माइक्रो MINERAL। अब डिफरेंस क्या होता है यहां पर समझ लेते हैं थोड़ा सा। MINERALS की बात हो रही थी तो यहां पर दो कैटेगरी हो गई, एक हो गया आपका क्या माइक्रो और एक हो गया यहां पर मैक्रो। देखिए जो MINERAL एक्सेस अमाउंट में, दैट मीन लार्ज अमाउंट में क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है बॉडी को, उसको हम बोलते हैं क्या, मैक्रो MINERAL। और वहीं अगर हम बात करें किसकी, स्मॉल क्वांटिटी की, तो जब भी किसी MINERAL की स्मॉल क्वांटिटी क्या होती है, रिक्वायर्ड होती है ह्यूमन बॉडी में, उसको हम क्या बोलते हैं, माइक्रो MINERAL। तो यहां पर क्वेश्चन पूछा है क्या आपका मैक्रो MINERAL, दैट मीन जो आपका लार्ज अमाउंट में क्या होता है, बॉडी को रिक्वायर्ड होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं यहां पर, ऑप्शन में क्या-क्या दिया हुआ है। फर्स्ट दिया है आपका क्या, मैग्नीशियम, सेकंड है आयरन, थर्ड है आपका कोबाल्ट और फोर्थ है आपका क्या, जिंक। देखिए माइक्रो MINERAL की बात हो रही थी तो माइक्रो में आपका आयरन हो गया, आयोडीन हो गया, जिंक है, कोबाल्ट है, फ्लोरीन है, ये सब किस में आते हैं आपके माइक्रो मिनरल्स में आते हैं। वही हम बात करें किसकी, मैग्नीशियम की, आपके मैग्नीशियम किस में आता है आपका, जनरली मैक्रो MINERAL में आता है, लार्ज क्वांटिटी में क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है। वही हम कैल्शियम की बात करें, सल्फर की बात करें, उसके बाद क्लोरीन की बात करें, ये सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं जो कि लार्ज क्वांटिटी में बॉडी में रिक्वायर्ड होते हैं। तो आई होप यहां पर कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। Macro mineral found in the human body is magnesium. तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर, A is the correct answer. तो यहां पर आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके क्या है, मिनरल्स हैं। फर्स्ट दिया है आपका प्रिंसिपल एलिमेंट, जिसको हम यहां पर क्या बोल रहे हैं, मैक्रो MINERAL, और सेकंड बोल रहे हैं माइक्रो MINERAL। माइक्रो मिनरल्स को ट्रेस एलिमेंट के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which of the following mineral is also known as trace mineral. तो इसी को हम किसको बोलते हैं, माइक्रो MINERAL को हम ट्रेस एलिमेंट के नाम से जानते हैं, जिसमें आपके एसेंशियल ट्रेस एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं, आयरन है, आयोडीन है, जिंक, copper, cobalt and fluorine, ये क्या है आपके जनरली इसेंशियल ट्रेस एलिमेंट हैं जो कि बॉडी को स्मॉल क्वांटिटी में क्या होते हैं, रिक्वायर्ड होते हैं। वही हम बात करें किसकी, आपके माइक्रो MINERAL की, तो इसमें आता है आपका calcium, magnesium, sodium, potassium, phosphorus, sulphur and chlorine. ये सब क्या है आपके मैक्रो मिनरल्स हैं जो कि बॉडी में लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं। तो आई होप यहां पर कॉन्सेप्ट समझ में आपको आया होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें नॉन एसेंशियल ट्रेस एलिमेंट्स, अगर आपसे कोई पूछे तो aluminium, cadmium, arsenic, lead and mercury, ये आपके कैसे होते हैं, नॉन एसेंशियल होते हैं, बॉडी को रिक्वायर्ड नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, which minerals found in large amount in body, यानी कि इनमें से कौन सा वाला MINERAL है जो कि लार्ज क्वांटिटी में क्या होता है, बॉडी में आपका प्रेजेंट होता है। तो चलिए ऑप्शन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट आपका क्या दिया है, सोडियम दिया हुआ है। सोडियम वैसे तो आपका किस में आता है, मैक्रो MINERAL में आता है, यानी कि लार्ज क्वांटिटी में आपके क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है। तो एक ऑप्शन ये हो सकता है। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, आयरन। देखिए आयरन जो होता है अभी जस्ट हमने देखा था ये क्या होता है, ट्रेस एलिमेंट होता है, यानी कि ये आपका माइक्रो MINERAL का पार्ट होता है। तो माइक्रो मतलब स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए होता है, तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, कैल्शियम। तो कैल्शियम भी आपका किस में आता है, मैक्रो मॉलिक्यूल, मैक्रो MINERAL में आता है, तो ये भी आपका क्या होता है, लार्ज क्वांटिटी में होता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर सोडियम होगा या फिर कैल्शियम होगा, तो यहां पर ऑप्शन में क्या पूछा है, देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, which MINERAL found in large amount. यहां पर यह नहीं पूछा है कि लार्ज क्वांटिटी में कौन सा लेते हैं, ये पूछा है कि यहां पर बॉडी में कौन सा वाला लार्ज क्वांटिटी में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। तो सिंपल सा याद रखिएगा, calcium is the right answer. तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, कैल्शियम। तो C is the right answer. Of all the minerals calcium is present in large amount. ये हमारी बॉडी में लार्ज अमाउंट में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। वही हम बात कर रहे हैं इट कॉन्स्टिट्यूएंट कितना होता है, 2% ऑफ बॉडी वेट होता है। लगभग आपका 1200 ग्राम ऑफ कैल्शियम क्या होता है, बॉडी में प्रेजेंट होता है। तो ये था हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, which of the following is a function of calcium in body, यानी कि जो कैल्शियम है उसका बॉडी में कौन सा वाला यहां पर फंक्शन होता है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, मसल कॉन्स्ट्रक्शन। जी हाँ, जो कैल्शियम होता है ये आपका मसल कॉन्स्ट्रक्शन में क्या करता है, हेल्प करता है। तो ये आपका क्या है, फंक्शन है किसका, कैल्शियम का।
नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, ब्लड कोगुलेशन। तो जो आपका कैल्शियम होता है ये ब्लड कोगुलेशन में भी क्या करता है, हेल्प करता है, तो ये भी आपका क्या है, ऑप्शन है। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, नर्व इंपल्स कंडक्शन। जी हाँ, जो नर्व इंपल्स कंडक्शन होता है कैल्शियम उसके लिए भी क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये तीनों ही आपके फंक्शन होते हैं किसके, कैल्शियम के। लास्ट में क्या दिया है, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि ऊपर जो भी आपके तीनों ऑप्शन दिए हैं तीनों ही तीनों आपके कैसे हैं, सही हैं। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर, D is the correct answer. तो यहां पर कैल्शियम देख सकते हैं, यहां पर डिफरेंट डिफरेंट क्या दिए हैं, फंक्शन दिए हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा। चलिए, तो फर्स्ट दिया है आपका क्या, formation and growth of bones and teeth, यानी कि बोन्स एंड टीथ की ग्रोथ के लिए जनरली क्या रिस्पॉन्सिबल होता है, कैल्शियम होता है। और फॉस्फोरस भी आपका क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो यहां पर ऑप्शन में क्या दिया है, formation and growth of bone and teeth. Next आपका essential for coagulation of blood, blood coagulation में भी आपका क्या करता है, ये हेल्प करता है। नेक्स्ट आपका दिया है क्या, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इंपल्स। जी हाँ, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इंपल्स में भी आपका क्या करता है, ये कैल्शियम हेल्प करता है। ये क्या है, इसका फंक्शन है। नेक्स्ट आपका नेसेसरी फॉर मसल कंस्ट्रक्शन, यानी कि कैल्शियम आपका क्या कराता है, मसल कंस्ट्रक्शन कराता है। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, maintaining acid balance and water balance. देखिए ये एसिड बैलेंस को और वाटर बैलेंस को दोनों को ही क्या करके रखता है, मेंटेन करके रखता है। लास्ट आपका क्या है, activates a number of enzyme, यानी कि कुछ एंजाइम्स को भी जनरली नंबर ऑफ एंजाइम्स को भी ये क्या करता है, आपका एक्टिवेट करता है। तो ये सारे ही क्या है आपके फंक्शन है किसके, कैल्शियम के, जो कि आपको अच्छे से कवर करने हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर क्या दिया हुआ है, Which of the following factor affect the level of calcium in human body? यानी कि यहां पर ऑप्शन में पूछा हुआ है क्या कि जो आपका कैल्शियम होता है उस कैल्शियम को कौन सा वाला इनमें से फैक्टर क्या करता है, अफेक्ट करता है उसके लेवल पर। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, एड्रिनल ग्लैंड। तो एड्रिनल ग्लैंड का यहां पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, किससे रिलेटेड, आपके कैल्शियम के लेवल से रिलेटेड, अभी यहां पर कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। नेक्स्ट क्या दिया है, विटामिन डी। जी हाँ, विटामिन डी जिसको सनशाइन विटामिन के नाम से भी जानते हैं, प्लस इसी को हार्मोनल विटामिन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, ये डी आपका क्या है, रिस्पॉन्सिबल होता है जनरली किसके लिए, ये अफेक्ट करता है कैल्शियम के लेवल को, और कैल्शियम के लेवल को प्लस एब्जॉर्प्शन में क्या कराता है, हेल्प कराता है। तो ये हमारा क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्या दिया है, विटामिन सी। तो विटामिन सी क्या होता है आपका, एस्कॉर्बिक एसिड जिसे हम बोलते हैं। तो एस्कॉर्बिक एसिड का कैल्शियम से यहां पर कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है, ये भी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, जो कि कैसा होता है आपका वाटर सॉल्युबल विटामिन होता है। डी आपका कैसा होता है? फैट सॉल्युबल विटामिन होता है। वहीं हम बात करें विटामिन ए की, तो विटामिन ए आपका रेटिनॉल जिसे हम बोलते हैं, रेटिनॉल, रेटिनाल और रेटिनोइक एसिड जो कि आपके एक्टिव फॉर्म होते हैं किसके? विटामिन ए के, जो कि कैसा होता है? फैट सॉल्युबल होता है। चलिए ये तो बात हो गई अदर किसी ऑप्शंस की। अब बात कर लेते हैं सर यहां पर करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, तो डेफिनेटली आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका vitamin D is the correct answer. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? B is the right answer. यहां पर डिफरेंट डिफरेंट क्या दिए हुए हैं आपके फैक्टर्स दिए हुए हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या? Vitamin D maintain concentration of calcium, जो कि क्या करता है? कैल्शियम के कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखता है। और भी आपके क्या दिए हैं डिफरेंट डिफरेंट आपके फंक्शंस दिए हैं, डिफरेंट डिफरेंट आपके क्या दिए हैं, अब फैक्टर फैक्टिंग दिए हुए हैं। फर्स्ट दिया है आपका parathyroid hormone maintain mobilisation of calcium from bone. Parathyroid जो होता है ये क्या करता है आपका? मेंटेन करता है मोबिलाइजेशन ऑफ कैल्शियम का फ्रॉम बोन से। नेक्स्ट आपका क्या दिया है? Plasma protein. Plasma protein approx half of the blood calcium is plasma protein bound, जो आपका हाफ ऑफ दी क्या होता है, हाफ ऑफ दी आपका जो प्लाज्मा प्रोटीन होता है जनरली वो बाउंड होता है किससे आपके जनरली कैल्शियम से। तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट क्या दिए हैं, फैक्टर अफेक्टिंग दिए हुए हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जो कि बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर क्या पूछा हुआ है, disease associates with calcium deficiency. यहां पर क्या पूछा है, कौन सा वाला डिसीज जो कि आपके कैल्शियम से रिलेटेड है, यानी कि कैल्शियम की वजह से होता है। चलिए कैल्शियम की वजह से यानी कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। तो ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, टेटनी, सेकंड है आपका हीमोफीलिया, थर्ड है आपका बोथ ऑफ द अबव और लास्ट है आपका स्कर्वी। तो चलिए ऑप्शन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और आंसर को सर्च करते हैं। फर्स्ट क्या दिया है आपका क्या, टेटनी। जी हाँ, टेटनी आपका जनरली क्या होता है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी की वजह से क्या होता है आपका टेटनी होता है। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, हीमोफीलिया। देखिए हीमोफीलिया क्या है आपका, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर से रिलेटेड आपका क्या है, प्रॉब्लम है। तो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर से रिलेटेड आपका प्रॉब्लम होता है क्या, हीमोफीलिया, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप होते हैं, हीमोफीलिया ए, हीमोफीलिया बी। तो ये आपका क्या है, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर से रिलेटेड है। बोथ ऑफ द अबव ये आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्या दिया है, स्कर्वी। स्कर्वी होता है आपका विटामिन सी की वजह से। तो जब विटामिन सी की वजह से क्या होता है आपका स्कर्वी होता है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, टिटनी। तो the right answer is A.
तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर टिटनी लिखा हुआ है, it is ionized fraction of serum calcium gets decrease. जब भी आपका क्या होता है जनरली कैल्शियम का लेवल क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, तो पेशेंट को क्या देखने को मिलता है, टिटनी देखने को मिलता है। उसमें क्या होता है, लॉस ऑफ मसल टोन और आपका फ्लेविनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर, which minerals involves in the formation of and growth of bone, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है कौन सा वाला MINERAL आपका रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, आपके जनरली ग्रोथ के लिए, ग्रोथ ऑफ बोन के लिए और फॉर्मेशन ऑफ बोन के लिए। तो हमने अभी कवर किया था कैल्शियम क्या होता है आपका रिक्वायर्ड होता है, एसेंशियल होता है, बट कैल्शियम के साथ आपका जनरली फास्फोरस भी क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो ये क्वेश्चन हमेशा याद रखना है, अगर दोनों ही ऑप्शन में दिए हैं तो याद रखिएगा बोथ ए एंड बी दोनों ही आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, सिर्फ कैल्शियम को प्रायोरिटी नहीं देंगे। तो यहाँ पर क्या दिया है, फर्स्ट फास्फोरस दिया हुआ है, सेकंड कैल्शियम दिया हुआ है, सोडियम की बात नहीं हो रही है जो कि किसमें आता है, आपके मैक्रो MINERAL में आता है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, D is the correct answer. तो डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Calcium and phosphorus both involves in the formation and growth of the bone, दोनों का ही क्या होता है आपका यहाँ पर एनरोलमेंट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर, which MINERAL is a constituent of vitamin like biotin and lipoic acid, यानी कि यहाँ पर क्या पूछा है, कौन सा वाला आपका जो MINERAL है वो आपके जनरली बायोटिन और आपके लिपोइक में क्या है, प्रेजेंट है, कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, मैग्नीशियम, जो कि किसमें आता है आपका जनरली मैक्रो MINERAL में आता है। नेक्स्ट है आपका क्या, कैल्शियम, जो भी आपका किसमें आता है, मैक्रो MINERAL में आता है। इससे आपको ऑप्शंस भी याद हो जाएँगे, प्लस उनकी पर्टिकुलर लोकेशन भी याद हो जाएगी कि वो किसमें आते हैं, मैक्रो में या माइक्रो में। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, सोडियम, जो कि किसमें आता है, मैक्रो MINERAL में आता है। लास्ट है आपका क्या, सल्फर, ये भी आपका किसमें आता है, मैक्रो MINERAL में आता है। सभी आपके किसमें आते हैं, मैक्रो MINERAL में आते हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है कि सर कौन सा वाला आपका MINERAL है जो कि आपका इंपॉर्टेंट है किसमें, आपके जनरली बायोटिन में और लिपोइक एसिड में। तो याद रखिएगा सल्फर आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है, दैट मीन सल्फर प्रेजेंट होता है किसमें, बायोटिन में, लिपोइक एसिड में। उसके बाद आपके डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन्स में भी आपके क्या होता है, ये प्रेजेंट होता है। उसके साथ साथ अमाइनो एसिड्स में भी आपका क्या होता है, प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D is the correct answer. तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट आपके क्या दिए हैं, एग्जाम्पल दिए हैं। Sulphur is an essential element, it is present in all the cell of the body. सभी सेल ऑफ द बॉडी में क्या होता है, ये सल्फर प्रेजेंट होता है और इसीलिए ये मैक्रो MINERAL कहलाता है, क्योंकि लार्ज क्वांटिटी में क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है। क्या क्या, it is a constituent of sulphur containing amino acids. कुछ अमाइनो एसिड्स होते हैं जिसमें आपका सल्फर प्रेजेंट होता है, जैसे आपका एक होता है आपका मेथियोनिन और एक होता है सिस्टीन। ये इसमें आपके क्या होते हैं, सल्फर प्रेजेंट होता है, सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड्स होते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है आपके डिफरेंट डिफरेंट कंपटीशन एग्जाम में, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, formation of protein like keratin. Keratin में भी आपका क्या करता है, ये हेल्प करता है। नेक्स्ट आपका formation of SH group containing enzyme. जी हाँ, एसएच ग्रुप कंटेनिंग एंजाइम के फॉर्मेशन के लिए भी आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है आपका क्या, सल्फर। और लास्ट बट नॉट लीस्ट जो हमारा ऑप्शन था, sulphur is a constituent of vitamin like biotin and lipoic acid. तो विटामिन बी सेवन को ही हम क्या बोलते हैं, बायोटिन बोलते हैं। क्लियर है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि बायोटिन की कमी से होने वाली कौन सी प्रॉब्लम होती है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे मेंशन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, element necessary for secretion of gastric HCl from stomach, यानी कि कौन सा वाला एलिमेंट आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है किसके लिए, एचसीएल के सीक्रेशन के लिए। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट दिया है आपका क्या, क्लोरीन, सेकंड है आपका क्या, सोडियम, थर्ड है आपका क्या, मैग्नीशियम, और लास्ट है आपका नन ऑफ द अबव। तो देखिए क्लोरीन हो गया, मैग्नीशियम हो गया, उसके साथ साथ सोडियम हो गया, ये तीनों ही किसमें आते हैं, आपके मैक्रोमोलिक्यूल में आते हैं। तो एटलीस्ट लास्ट तक इस सेशन के आपको ये तो प्रॉपर तरीके से याद हो जाएगा कि कौन सा मैक्रो MINERAL है और कौन सा माइक्रो MINERAL है, ये कभी गलत नहीं करेंगे। चलिए तो यहां पर क्वेश्चन पूछा है कि element necessary for secretion of gastric HCl from stomach. चलिए तो यहां पर ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, एचसीएल। फर्स्ट है क्लोरीन। जी हाँ, क्लोरीन आपका क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है, एसेंशियल होता है गैस्ट्रिक सीक्रेशन के लिए। तो द करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, A is the correct answer. तो present in the body and chloride ion, it has wide distribution in the body. तो जो आपका क्या है, आपका जो एचसीएल का सीक्रेशन के लिए जो एलिमेंट रिक्वायर्ड है, जो आपका एसेंशियल है, वो क्या है आपका क्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहां पर, Mineral involve in the synthesis of thyroid hormone. जी हाँ, थायराइड हार्मोन के सिंथेसिस के लिए कौन सा एलिमेंट आपका क्या है, रिक्वायर्ड है। तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, सोडियम, सेकंड है आपका क्या, आयोडीन, थर्ड है आपका क्या, both of the above, and last है आपका नन ऑफ द अबव। यहां पर बात हो रही है किसकी, थायराइड हार्मोन की। तो थायराइड हार्मोन के लिए आपका कौन सा एलिमेंट रिक्वायर्ड होता है, आपका जनरली आयोडीन रिक्वायर्ड होता है, जो कि किस में आता है आपके जनरली माइक्रोमोली, माइक्रो MINERAL में आता है, माइक्रो MINERAL में आता है, लेस क्वांटिटी में चाहिए होता है, लेकिन थायराइड हार्मोन सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड होता है। तो इसीलिए बोलते हैं कि जब भी नमक खाइए उसमें आयोडीन होना चाहिए। Is it clear? चलिए, तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, B is the correct answer. तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आपके क्या दिए हुए हैं, मिनरल्स दिए हुए हैं, उनका फंक्शन दिया हुआ है, एक एक करके थोड़ा थोड़ा सबको कवर करते हैं। फर्स्ट दिया है सोडियम। सोडियम का काम क्या है, generally maintenance of acid base balance. Acid base balance के लिए रिक्वायर्ड होता है आपका क्या, सोडियम। नेक्स्ट आपका क्या है, पोटेशियम। ये भी आपका maintenance of acid base balance, ये एसिड बेस बैलेंस को क्या करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट है आपका calcium, blood coagulation, bone formation, इसके लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। फास्फोरस आपका synthesis of DNA, RNA and phospholipids, जी हाँ, इनके लिए क्या होता है आपका रिक्वायर्ड होता है। सल्फर की बात करें तो बायोटीन, सिस्टीन और मेथियोनिन, जो कि आपके क्या होते हैं जनरली अमाइनो एसिड्स होते हैं, इनमें सल्फर प्रेजेंट होता है जो कि इंपॉर्टेंट होता है। आयरन की बात करें, सिंथेसिस ऑफ हीमोग्लोबिन, इसके लिए आपका क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है। आयोडीन जो हमारा ऑप्शन पूछा हुआ था, सिंथेसिस ऑफ थायराइड हार्मोन, जो कि आपका एसेंशियल होता है जनरली आपके आयोडीन क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है किसके लिए, थायराइड हार्मोन के लिए। जिंक की बात करें तो component of carbonic anhydrase, insulin synthesis and release, इसके लिए क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। कॉपर की बात करें, constituent of peroxidase and catalase. Last है आपका cobalt, synthesis of vitamin B twelve, cyanocobalamin, जिसको हम बोलते हैं विटामिन बी ट्वेल्व, जिसकी वजह से, जिसकी डेफिशिएंसी की वजह से क्या होता है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। Maximum absorption of iron occurs in which part of GIT system, यानी कि जो आयरन होता है वो जीआईटी की गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के किस पार्ट से मैक्सिमम एब्जॉर्ब होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पर। फर्स्ट दिया है आपका ड्यूडेनम, सेकंड है आपका ज्यूजेनम, थर्ड है आपका क्या इलियम, और फोर्थ है आपका ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पर बात हो रही है किसकी, जनरली आपके आयरन की। तो जो आयरन होता है जनरली किससे ज्यादा आपका क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है, सबसे ज्यादा जो एब्जॉर्प्शन शो करता है वो करता है कहां से, ड्यूडेनम से। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ड्यूडेनम।
इसको याद रखने की ट्रिक आप याद रख सकते हैं, ऐसे याद रख सकते हैं आईडी। जब भी हम कहीं एंटर करते हैं किसी भी पर्टिकुलर लोकेशन पे तो हमें क्या रिक्वायर्ड होती है, आईडी रिक्वायर्ड होती है। आईडी का मतलब होता है क्या, आइडेंटिटी की बात हो रही है। तो ऐसे ही याद रखिएगा, आई से याद रखिएगा क्या आयरन, और डी से याद रखिएगा ड्यूडेनम। अब सर आईडी रिक्वायर्ड होती है, इसका क्या कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ये है डियर, क्योंकि जो आपका ड्यूडेनम होता है वो स्टार्टिंग पार्ट होता है किसका, स्मॉल इंटेस्टाइन का। तो जैसे ही आपका आयरन क्या करेगा, एंटर करेगा, उसको क्या रिक्वायर्ड होगा, आईडी रिक्वायर्ड होगा। दैट मीन कहीं ना कहीं ये आपको याद आ जाएगा कि आयरन सबसे ज्यादा कहां से आपका एब्जॉर्ब होता है, आपके ड्यूडेनम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर ऑप्शन में, पहले यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। एब्जॉर्प्शन की बात हो रही है तो maximum absorption occurs in duodenum. तो ये आपको याद रखना है कि ड्यूडेनम आपका जनरली मैक्सिमम क्या कराता है, एब्जॉर्प्शन कराता है आयरन का। और भी ऑप्शंस आप देख सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। In adults average water constituent is, जो अडल्ट्स की बात हो रही है यहाँ पर, तो कितना वाटर कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होता है, कितना परसेंट वाटर प्रेजेंट होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका 70% ऑफ वेट, सेकंड है आपका 10% ऑफ वेट, थर्ड है आपका 30% ऑफ वेट, और लास्ट है आपका क्या, 90% ऑफ वेट। तो द करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा आपका 70% ऑफ वेट आपका क्या होता है, जनरली वाटर प्रेजेंट होता है किसमें, अडल्ट में। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, A is the correct answer. The average body water, जो एवरेज बॉडी वाटर है वो कितना है, 50 से 70% of the weight of the body. जो भी आपका वेट है बॉडी का, उसके 70 से लेके 50% का जो वेट होता है वो क्या होता है आपका, वाटर होता है। तो मीन सब कुछ पानी ही पानी है ना। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर, water constituent of blood plasma. अब बात हो रही है किसकी, ब्लड प्लाज्मा के। तो ब्लड प्लाज्मा में कितना वाटर आपका प्रेजेंट होता है, ऑप्शन में क्या दिया है, फर्स्ट दिया है 8%, सेकंड है आपका 4.5%, थर्ड है आपका 10% और फोर्थ है आपका क्या, 50%। तो यहां पर बात हो रही है किसकी, प्लाज्मा की। तो ब्लड प्लाज्मा में आपका कितना होता है, 4.5% होता है। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B is the correct answer. तो यहां पर आप देख सकते हैं distribution of water in the body. First कितना दिया है, इंटेस्टाइनल फ्लूइड एंड लिम्फ कितना है, 8%। नेक्स्ट है आपका ब्लड प्लाज्मा 4.5%, dense connective tissue bone and cartilage में आपका कितना है, 6%, और ट्रांस सेलुलर फ्लूइड में आपका 1.5%। तो ये रेंज आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहां पर, factor that affect the water content. कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो वाटर कंटेंट को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट दिया है आपका क्या, ग्लूकोज, सेकंड है आपका क्या, प्रोटीन, थर्ड है आपका क्या, इनऑर्गेनिक इलेक्ट्रोलाइट्स, और लास्ट है आपका ऑल ऑफ द अबव। तो ग्लूकोज, प्रोटीन और आपके इनऑर्गेनिक इलेक्ट्रोलाइट्स, ये तीनों ही आपके क्या करते हैं, वाटर कंटेंट का जनरली क्या करते हैं, जनरली वाटर कंटेंट को अफेक्ट करते हैं। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D is the correct answer. तो यहां पर आप ऑप्शन देख सकते हैं, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, स्मॉल मॉलिक्यूलर साइज जैसे यूरिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, अमाइनो एसिड्स हो गए, ये आपके क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। नेक्स्ट आपका क्या दिया है, ऑर्गेनिक सबस्टेंस लार्ज मॉलिक्यूल में जैसे आपका प्रोटीन हो गया। नेक्स्ट आपका बात करते हैं इनऑर्गेनिक इलेक्ट्रोलाइट्स जो कि आपके क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं किसको, वाटर कंटेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहां पर, water content of intracellular fluid is. Intracellular fluid जिसको हम आई सी एफ के नाम से भी जानते हैं, मोस्टली क्वेश्चन आपका शॉर्ट फॉर्म में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा, कभी कंफ्यूज नहीं होना है, इसको इंट्रासेलुलर फ्लूइड बोलते हैं। अब कितना परसेंट होता है ये देखते हैं। फर्स्ट दिया है टेन परसेंट, सेकंड है आपका ट्वेंटी परसेंट, थर्ड है आपका फोर्टी परसेंट और लास्ट है आपका क्या, सेवेंटी परसेंट। तो जो आई सी एफ होता है ये कितना होता है जनरली, फोर्टी परसेंट। तो आपको याद कैसे रखना है, अब याद कैसे रखें सर फोर्टी परसेंट, कभी भूल गए तो, तो आईसी को ऐसे याद रखना, एल आई सी, क्या याद रखना है, आईसी को याद रखना एल आई सी। और एल आई सी कब करवाते हैं, जब आप चालीस साल के हो जाते हो, क्योंकि आपको पता होता है कि अब एल आई सी करवाना ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो, आई सी एफ को याद रखना एल आई सी के नाम से, और एल आई सी कब कराते हो, जब आप चालीस साल के हो जाते हो। तो ये ट्रिक्स आपको डेफिनेटली आपको सुनने में थोड़ा सा अजीब लग रही होंगी, बट इन फ्यूचर जब आप एग्जाम दे रहे होंगे और वहां पर क्वेश्चन आएगा तो ये इसी तरीके की बातें आपको समझ में आएंगी, याद आएंगी कि सर ने कुछ ऐसा बोला था। तो क्वेश्चन सही होना चाहिए, ट्रिक से क्या करना हमको। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C is the correct answer. Water content in various tissue की बात करते हैं। फर्स्ट दिया है आपका टोटल वाटर कितना था, फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट, जो हमने डिस्कस किया था अभी, जिसमें आपका क्या था, फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट ऑफ बॉडी वेट, जो बॉडी वेट होता है उसका फिफ्टी परसेंट से सेवेंटी परसेंट आपका क्या होता है, वाटर कंटेंट होता है। नेक्स्ट देखते हैं इंट्रासेलुलर फ्लूइड आपका कितना होता है, फोर्टी परसेंट, और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना होता है, ट्वेंटी परसेंट। तो याद रखिएगा एल आई सी यानी कि फोर्टी, एक्स्ट्रा सेलुलर आपका कितना है, ट्वेंटी। वहीं हम बात करें कितना, इंटेस्टाइनल फ्लूइड आपका फिफ्टीन परसेंट और इंट्रावास्कुलर फ्लूइड आपका फाइव परसेंट। अब याद कैसे रखना है, एल आई सी कब करा रहे थे, चालीस साल पे। अब चालीस साल में और साठ साल के बीच में कितना डिफरेंस था, बीस का डिफरेंस था। तो याद रखिएगा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कितना होगा, बीस परसेंट। तो इस तरीके से आप अच्छे से याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर, accumulation of water leading to. यहां पर क्वेश्चन पूछा हुआ है कि वाटर का जब एक्यूमुलेशन होता है तो वो क्या कहलाता है, यानी कि उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं। तो सिंपल सा यहां पर ऑप्शन दिया है, फर्स्ट क्या एडिमा और सेकंड दिया है डिहाइड्रेशन, थर्ड में क्या है बोथ ए एंड बी, चलिए देख लेते हैं यहां पर, और लास्ट दिया है नन। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एक ऑप्शन को क्या करना है, सिलेक्ट करना है। फर्स्ट क्या दिया है यहां पर, एडिमा। अब सर एडिमा होता है या नहीं होता है, कंफ्यूज हो रहे हैं सर। चलिए तो इसको देखने से पहले इसको देख लेते हैं। Dehydration, what is the mean of dehydration? D का मतलब क्या हो गया, लॉस, और हाइड्रेशन का मतलब क्या हो गया, यहां पर वाटर की बात हो रही है, यानी कि वाटर का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो यहां पर तो एक्यूमुलेशन की बात हो रही है, लॉस की बात नहीं हो रही है। तो सिंपल सा है आपका ये ऑप्शन तो नहीं होगा। अब जब ये ऑप्शन नहीं होगा तो ए एंड बी तो आपका ऑप्शन होगा ही नहीं, तो दो ऑप्शन तो वैसे ही कम हो गए। अब बचा क्या, नन, तो नन भी आपका नहीं है। करेक्ट आंसर क्या है, एडिमा है। तो इतना सिंपल सा क्वेश्चन आपको इतनी इजीली क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। डिहाइड्रेशन, लॉस ऑफ वाटर, यानी कि बात हो रही है किसकी, लॉस की, एक्यूमुलेशन की बात नहीं हो रही है। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर, A is the correct answer. In health a balance is maintained between intake and output of water. जब भी क्या होता है, वाटर का एक्यूमुलेशन होता है, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एडिमा बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्लियर है आपका, आई होप यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहां पर, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है यहां पर आपका, water is loss from the body by, जो वाटर होता है ये बॉडी से किस पर्टिकुलर लोकेशन से आपका क्या होता है, लॉस होता है। तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, इवेपोरेशन फ्रॉम लंग्स। जी हाँ, जो आपका वाटर होता है इवेपोरेशन प्रोसेस के थ्रू आपका लंग्स से क्या होता है, रिमूव होता है। सेकंड आपका क्या दिया है, एलिमिनेशन फ्रॉम किडनी, यूरिनेशन के थ्रू आपका जनरली क्या होता है, जो आपका वाटर होता है वो आपका रिमूव होता है। तो ये दोनों ही ऑप्शन आपके क्या है, सही है। लास्ट आपका क्या दिया है, एक्सक्रीशन फ्रॉम इंटेस्टाइन। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर इंटेस्टाइन से कैसे रिमूव हो रहा होगा, तो यहां पर याद रखना, यहां पर क्वेश्चन में क्या बोला है, excretion from intestine as faeces, faeces के थ्रू आपका क्या होता है, वाटर लॉस होता है। तो ये भी आपका राइट आंसर है। तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि D is the right answer. तो यहां पर क्या दिया है, water is lost from the body by, first लिखा है आपका इवेपोरेशन फ्रॉम लंग्स, सेकंड है आपका क्या, elimination from kidney as urine, और आपका excretion from intestine as faeces. तो ये आपका क्या है, करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर, hormones that not regulate the water balance, यानी कि यहाँ पर जो हार्मोन्स दिए हुए हैं उनमें से कौन सा हार्मोन है जो कि वाटर बैलेंस को आपका क्या नहीं करता है, वाटर के बैलेंस को मेंटेन नहीं करता है, रेगुलेट नहीं करता है। ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, रेनिन, सेकंड है आपका क्या, वैसोप्रेसिन, थर्ड है आपका क्या, एल्डोस्टेरोन, और लास्ट है आपका क्या, ऑक्सीटोसिन। जी हाँ, तो यहाँ पर आपके क्या दिए हैं, सभी जो भी ऑप्शंस दिए हुए हैं इसमें से याद रखिएगा जो रेनिन होता है ये आपके वाटर के लेवल को, वाटर के बैलेंस को रेगुलेट नहीं करता है। बाकी वैसोप्रेसिन, एल्डोस्टेरोन और ऑक्सीटोसिन ये तीनों ही आपके क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं वाटर बैलेंस को। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, A is the correct answer. तो certain hormone such as anti diuretics hormones जिसे हम बोलते हैं, एडीएच जिसे हम बोलते हैं, जैसे आपका वैसोप्रेसिन, ऑक्सीटोसिन और एल्डोस्टेरोन, ये क्या करते हैं, वाटर बैलेंस को रेगुलेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहां पर, which statement is not true about electrolyte, यानी कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है आपका जो कि ट्रू नहीं है, किससे रिलेटेड, आपके इलेक्ट्रोलाइट से रिलेटेड। चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका डिसोसिएट इन सॉल्यूशन। जी हाँ, जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं ये सॉल्यूशन में डिसोसिएट हो जाते हैं, ये राइट है। सेकंड आपका क्या दिया है, मेंटेन द ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम। जी हाँ, ये क्या करते हैं, ये ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम को क्या करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, मेंटेन इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी। ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को भी क्या करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं। नेक्स्ट आपका ऑप्शन दिया है क्या, मेंटेन ओनली ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन, सिर्फ ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करते हैं, ये तो नहीं हो सकता। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहां पर आपका ये आपका मेंटेन ओनली ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सिर्फ आपके ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करते हैं, ये बात तो गलत है। मीन पूरा क्रेडिट आप इसको ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए दे देंगे तो ये तो गलत बात है ना। तो ये आपका क्या है, राइट आंसर है। तो यहां पर क्या दिया हुआ है आपका, फर्स्ट दिया है compound which readily dissociate in solution. जी हाँ, डिसोसिएट होते हैं सॉल्यूशन में। Next positive and negatively charge particles, positive होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। प्लस आपका मेंटेन ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम को मेंटेन करके रखते हैं, maintain electrical neutrality. Is it clear? तो ये आपका क्या था, राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है यहां पर, Source of potassium for electrolyte, यानी कि पोटेशियम का सोर्स पूछा है यहाँ पर। ऑप्शन में क्या-क्या दिया है आपका, bananas, table salt, seeds and nut and cheese. तो यहाँ पर बात हो रही है किसकी, पोटेशियम की। तो पोटेशियम की अगर सोर्स की बात करो तो बेस्ट सोर्स है आपका क्या यहाँ पर, बनानाज। तो बनानाज में आपका जनरली पोटेशियम क्या होता है, प्रेजेंट होता है। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, A is the correct answer. तो पोटेशियम में bananas, avocados and sweet potatoes, तो आपके उन स्टूडेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो जिम वगैरह कर रहे हैं या फिर फिजिकल वर्कआउट्स कर रहे हैं आपके जनरली, तो वो भी आप इस अच्छे से कवर कर सकते हैं कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर कौन सा आयंस किस में प्रेजेंट होगा, तो ये आप अच्छे से कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, hormone involve in regulation of electrolyte balance, यानी कि कौन सा हार्मोन है जो कि इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो कि उनको रेगुलेट करता है। तो चलिए फर्स्ट दिया है आपका क्या, रेनिन एंजियोटेंसिन, सेकंड है आपका क्या ऑक्सीटोसिन, थर्ड है आपका एल्डोस्टेरोन और लास्ट है आपका बोथ ए एंड सी। तो यहां पर बात हो रही है किसकी, यहां पर बात हो रही है इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस की, वाटर कंटेंट की बात नहीं हो रही है। तो यहां पर याद रखिएगा ऑक्सीटोसिन आपका क्या नहीं है, जनरली आपका इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को रेगुलेट नहीं करता है। रेनिन एंजियोटेंसिन आपका क्या करता है, रेगुलेट करता है, और एल्डोस्टेरोन दोनों ही आपके क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। तो यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, A and C is the right answer. तो रेगुलेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस की बात हो रही है, यानी कि the regulation is mostly achieved through the hormone aldosterone, ADH जिसे हम बोलते हैं, एंटी डाययूरेटिक्स हार्मोन जिसे हम बोल रहे हैं, एंड रेनिन एंजियोटेंसिन। नेक्स्ट क्या दिया है आपका, atrial natriuretics factor oppose the action of, जो एट्रियल नाट्यूरेटिक्स फैक्टर है आपका वो किसको अपोज करता है जनरली, किसके जस्ट अपोजिट है, समझिएगा। फर्स्ट दिया है आपका क्या, रेनिन के, सेकंड है आपका क्या एड्रेनालिन के, थर्ड है आपका थायराइड के, और या फिर फोर्थ है आपका ऑक्सीटोसिन के। तो यहां पर जनरली एट्रियल नाट्यूरेटिक्स के बारे में बात हो रही है, तो करेक्ट आंसर क्या है यहां पर आपका, A is the right answer. तो रेनिन आपका क्या है, राइट आंसर है। A N F opposes the, जो कि आपका क्या करता है, अपोज करता है किसके, जनरली रेनिन एंड एल्डोस्टेरोन के दोनों की क्या करता है वो अपोज करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, a decrease in water content of the body is termed as, यानी कि अगर वाटर कंटेंट क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो उसको हम किस टर्म से रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका क्या, ओवर हाइड्रेशन। देखिए ओवर हाइड्रेशन का मतलब क्या होता है, एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर की बात हो रही है, तो यहाँ तो लॉस हो रहा है ना, गेन थोड़ी ना हो रहा है, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट दिया है रिहाइड्रेशन। रिहाइड्रेशन का मतलब क्या हो गया, वाटर की रिकवरी की बात हो रही है, तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्या, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन का मतलब क्या हो गया, लॉस ऑफ वाटर। तो लॉस ऑफ वाटर की बात हो रही है और सॉल्ट की बात होती है, इसी को हम क्या बोलते हैं, डिहाइड्रेशन बोलते हैं। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, C is the correct answer. तो यहाँ पर देख सकते हैं it is a negative water balance leading to a decrease in water content of the body. This occurs when the output of water is more than intake. यानी कि आउटपुट वाटर अगर इनटेक वाटर से क्या हो जाएगा आपका ज्यादा हो जाएगा, तो उस कंडीशन में आपका डिहाइड्रेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, which of the following may cause dehydration, यानी कि इनमें से कौन सा कॉज है जो कि डिहाइड्रेशन क्या कराता है, जनरली आपके कॉज होता है डिहाइड्रेशन का कारण होता है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट दिया है आपका बर्निंग, सेकंड है आपका क्या एक्सेसिव स्वेटनिंग, थर्ड है आपका क्या वॉमिटिंग, और लास्ट है आपका ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पर बात हो रही है किसकी, डिहाइड्रेशन की, यानी कि लॉस ऑफ वाटर की। तो याद रखिएगा बर्निंग के केस में भी आपका जनरली क्या होता है, वाटर का लॉस होता है। सेकंड आपका क्या है, एक्सेसिव स्वेटनिंग, बहुत ज्यादा पसीना आएगा तो डेफिनेटली आपका वाटर क्या होगा, लॉस होगा। नेक्स्ट है आपका क्या, वॉमिटिंग, और वॉमिटिंग के केस में भी आपका क्या होता है, वाटर आपका लॉस होता है। तो ये तीनों ही आपके सही है, यानी कि द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, all of the above is the correct answer. तो D is the right answer. Causes की बात करें तो deprivation of water, fast in which water is restricted, जिसमें आपका वाटर क्या होता है, रेस्ट्रिक्ट होता है, जिसमें पानी नहीं पीते हैं, ठीक है, निर्जल जैसे व्रत बोलते हैं ना, तो वो आपका उस कंडीशन में क्या होता है, आपका जनरली वाटर का लॉस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहाँ पर, डिहाइड्रेशन में अकर्स ड्यू टू, जो डिहाइड्रेशन होता है वो किसकी वजह से क्या होता है, अकर होता है। फर्स्ट दिया है आपका क्या, सॉल्ट डिप्लेशन की वजह से, सेकंड आपका क्या, बायोकार्बोनेट डिप्लेशन की वजह से, पोटेशियम डिप्लेशन की वजह से, या फिर कैल्शियम डिप्लेशन की वजह से। यहाँ पर बात हो रही है किसकी, डिहाइड्रेशन की। तो डिहाइड्रेशन में एक तो वाटर का लॉस होता है, प्लस आपका जनरली सॉल्ट का लॉस होता है, इसीलिए तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, salt depletion is the right answer. A is the right answer हो जाएगा आपका यहाँ पर। तो water depletion, salt depletion, both salt and water depletion. देखिए या तो वाटर का लॉस हो या फिर सॉल्ट का लॉस हो, या फिर दोनों का लॉस हो। लॉस किसका है? आपका डिहाइड्रेशन क्या होगा? कॉज होगा। क्लियर है? तो द करेक्ट आंसर क्या हो गया आपका? सॉल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? The recommended formulation of oral rehydration therapy include, यानी कि ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी का मीन क्या है? जब भी किसी पेशेंट को डिहाइड्रेशन होता है, यानी कि लॉस ऑफ वाटर या लॉस ऑफ सॉल्ट, तो उस कंडीशन में आपका क्या दिया जाता है? ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन दिया जाता है, जिसको ओआरएस के नाम से जानते हैं। तो वो आपका जनरली कब दिया जाता है, किस कंडीशन में, किस थेरेपी में आपका प्रीफर किया जाता है, ये क्वेश्चन में पूछा है। फर्स्ट दिया है आपका क्या? सोडियम क्लोराइड। सेकंड आपका क्या है? सोडियम सिट्रेट। थर्ड है आपका क्या? पोटेशियम क्लोराइड। और लास्ट है ऑल ऑफ द अबव। तो यहां पर बात हो रही है देखिए डिहाइड्रेशन की कंडीशन, तो डिहाइड्रेशन की कंडीशन में तो हमें सॉल्ट और वाटर देना ही है, लेकिन अब यहां पर बात हो रही है कौन कौन से आपके जनरली वो कंपोजिशन है जो कि आपके ओआरएस में क्या किए जाते हैं, प्रीफर किए जाते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है क्या? सोडियम क्लोराइड, तो ये आपका प्रीफर किया जाता है। नेक्स्ट है आपका सोडियम सिट्रेट और नेक्स्ट आपका क्या? पोटेशियम क्लोराइड। ये तीनों ही आपके क्या किए जाते हैं, प्रीफर किए जाते हैं आपके डिहाइड्रेशन की कंडीशन में। तो द करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? D is the correct answer. तो यहां पर आप देख सकते हैं ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी, तो side effect may induce vomiting and high blood pressure. Next आपका क्या है? सोडियम और हाई ब्लड पोटेशियम, यानी कि साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकता है? वॉमिटिंग हो सकती है, एक्सेस अमाउंट ऑफ अगर हम लेते हैं साइड इफेक्ट होता है तो, और आपका ब्लड प्रेशर क्या हो सकता है? हाई हो सकता है। नेक्स्ट आपका क्या दिया है? The recommended formulation include sodium chloride, sodium citrate, potassium chloride और ग्लूकोज। ये आपका क्या किया जाता है? प्रीफर किया जाता है। तो ये थे डियर स्टूडेंट कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। आई होप यहां तक सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much.